वीडियो थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे दोस्तों, आर्थिक जनगणना का पूरा पैसा कैसे हमें मिलेगा। आर्थिक जनगणना 2020 ECI final Payout, सभी सुपरवाइजर ने किया है ये गलती। अब दोस्तों फुल पेमेंट के लिए करना होगा ये काम। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि जो हमने आर्थिक जनगणना का काम किया था, बहुत सारे ऐसे C S C V L E हैं जिनका पूरा आर्थिक जनगणना का पेमेंट उनके डी जी पे पे नहीं आई है। अगर दोस्तों पेमेंट आई भी है तो वो आधी अधूरी है। तो हम आज इसी का सोल्यूशन इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही important video time to time हमारे चैनल पे आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम थोड़ी चर्चा कर लेना चाहते हैं कि हमने जो आर्थिक जनगणना का काम किया था, क्या सभी C S C V L E का Final Payout आ चुका है या फिर नहीं आया है। तो चलिए दोस्तों, हम कुछ कमेंट को पढ़ेंगे और जानेंगे कि क्या समस्याएँ आ रही हैं C S C V L E को आर्थिक जनगणना की Final Payout आने के बाद। और ये भी जानेंगे दोस्तों कि क्या आर्थिक जनगणना की पूरी पे आउट जो है वो सभी C S C V L E के पास पहुंची है या फिर उनके पास आधी अधूरी पेमेंट पहुंची है, और अगर आधी अधूरी पेमेंट पहुंची है तो वो पूरा पेमेंट कैसे ले पाएंगे। तो दोस्तों हम सबसे पहले कुछ कमेंट्स को पढ़ेंगे और जानेंगे क्या समस्या आ रही हैं सभी C S C V L E को। online technical support comment करते हैं, भाई जी मेरे छः हज़ार सर्वे हैं, मेरी पेमेंट तैंतीस हज़ार रुपये आई है, मेरे हिसाब से तो बहुत कम है, कुछ और तरह से ही पैसे भेजे हैं। फ्रेंड्स, आपकी भी सोल्यूशन इस वीडियो में मिल जाएगी। अब हम बढ़ते हैं कुछ और कमेंट्स की ओर। कौशल कुमार जी लिखते हैं, पैसा भी हम लोगों को नहीं मिला है। जैसा कि दोस्तों आर्थिक जनगणना का जो काम हो रहा था सभी स्टेट में अलग-अलग समय पे ये स्टार्ट हुई थी, तो उसी सर्कुलर के हिसाब से ये पेमेंट सभी C S C V L E के पास आ रही है। किसी किसी स्टेट में पहले पेमेंट आ जा रही है, किसी किसी स्टेट में वो बाद में आएगी, लेकिन दोस्तों थोड़ा वेट कर लें, सभी C S C V L E को ये पेमेंट मिलेगा। धनराज वाघ कमेंट करते हैं, सर अभी तक सिर्फ आधा पेमेंट ही आया है। फ्रेंड्स, ऐसा है कि सभी स्टेट के अलग-अलग पेमेंट्स रिलीज हो रहे हैं अलग-अलग डेट में। ये ज़रूरी नहीं कि झारखंड का पेमेंट आ गया तो अदर स्टेट में भी उसी डेट में आए, ऐसा कुछ फिक्स नहीं है। तो चलिए दोस्तों, हम ज़्यादा कमेंट को आज हम पढ़ने वाले नहीं हैं। अब हम जानेंगे कि क्या गलती हुई है सभी सुपरवाइजर से, जिसके कारण जो C S C V L E है उनका फुल पेमेंट उनके डी जी पे पे नहीं आई है। इसे जानने के लिए दोस्तों हमें ई सेंसस की डैशबोर्ड को अपने कंप्यूटर पे पहले ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए हम उसे पहले ओपन कर लेंगे। इसके बाद हम पूरी पहलू को जानेंगे कि क्या कारण है कि पूरा पेमेंट हमारा आर्थिक जनगणना का हमारे डी जी पे में नहीं आया।
आप सभी को पता ही होगा इकोनॉमिक सेंसस की डैशबोर्ड को लॉगिन करने के लिए हमें अपनी मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालनी है। इसके बाद हम सिक्योरिटी कैप्चा को डालेंगे, इसके बाद ही हम साइन इन कर पाएँगे। तो चलिए इसे हम फटाफट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, हमने अपनी ई सेंसस की डैशबोर्ड को ओपन कर लिया। अब जो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ उसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। इसी के कारण दोस्तों हमारा जो आर्थिक जनगणना का पेमेंट है वो हमारे पास फुल पेमेंट नहीं आया, आधा अधूरा आया है। इसे जानने के लिए दोस्तों हमें सबसे पहले इसकी पहलुओं को जानने की कोशिश करनी पड़ेगी। मान के चलिए दोस्तों हमारे पास 11 इनोमेटर हैं और हमारा जो एरिया था दोस्तों वो अर्बन क्षेत्र है और इसी प्रकार के ग्रामीण क्षेत्र के लिए रूरल एरिया होता है। तो जैसा कि दोस्तों ग्रामीण क्षेत्र में एक पंचायत में हो सकते हैं कि तीन गाँव हों, चार गाँव हों, पाँच गाँव हों, इसी प्रकार से आप अपने इनोमेटर को रखते हैं और हर इनोमेटर को आप अलग अलग गांव अलॉटमेंट कर देते हैं। जब दोस्तों आपके इनोमेटर किसी गांव की सर्वे को कंप्लीट करते हैं तो जैसे ही वो सबमिट करते हैं फाइनल सर्वे को, तो उनकी सर्वे हमारे सुपरवाइज़र आईडी में आती है। जब हम उसे अप्रूव करते हैं तब ये हमारे स्टेट टीम के पास चली जाती है। अब दोस्तों मैं बताता हूँ कि सुपरवाइज़र से गलती क्या हुई है जिसके कारण आधी अधूरी डाटा ही सीएससी की स्टेट टीम के पास पहुँची है। वही एक कारण मुझे लगता है जिसके कारण हमारी जो पेमेंट आई है वो पूरी पेमेंट नहीं आई है और हम समझ रहे हैं कि हमने तो सर्वे का काम कंप्लीट कर लिया, हमारी पेमेंट क्यों नहीं आ रही है। अब दोस्तों मैं कुछ उदाहरण आपको दिखला देना चाहता हूँ। जैसा कि दोस्तों और जो हमें अपने पंचायत का यूएफएस ब्लॉक मिला था वो 35 ब्लॉक था। हर एक ब्लॉक में इनोमेटर के द्वारा सर्वे करने के बाद वो डाटा वो हमारे पास सबमिट करते थे। इसके बाद हम क्या करते थे, उन डाटा को हम अप्रूव्ड करते थे। इसके बाद वो डाटा हमारे स्टेट टीम के पास पहुंचती थी। जैसा कि दोस्तों हमने जो सर्वे किया है वो छियालीस सौ सात किया है, लेकिन हमारी पेमेंट भी जो आई है दोस्तों वो मात्र तीन हज़ार सर्वे की ही आई है। बाद में हमने इन गलतियों को फाइंड किया तब हमें पता चला कि कुछ गलतियां हमसे भी हुई हैं जिसके कारण ये डाटा हमारे स्टेट टीम तक नहीं पहुंच पाई, जिसके कारण हमारा पेमेंट हमारे पास कम आई है। अब हमारी कर्सर जहां ब्लिंक कर रही है आप देख पा रहे होंगे पैंतीस यूएफएस ब्लॉक है। मतलब कि अगर हमें इन पैंतीस यूएफएस ब्लॉक में आर्थिक जनगणना का काम करना है, हर एक ब्लॉक का सर्वे का काम कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक हम किसी एक इनोमेटर को फिर दूसरा यूएफएस ब्लॉक अलॉटमेंट नहीं कर सकते थे। तो दोस्तों हमसे जो गलतियां हुई थी वो ये हुई थी कि बहुत सारे यूएफएस ब्लॉक को तो हमने सर्वे का काम कंप्लीट कर दिया, परंतु हमने उन सभी यूएफएस ब्लॉक को कंप्लीट नहीं किया, जिसके कारण जिसके कारण स्टेट टीम को लगा कि ये सब यूएफएस ब्लॉक अभी तक कंप्लीट नहीं हुए, कुछ यूएफएस ब्लॉक। आप दोस्तों इस प्रकार समझ सकते हैं कि मान के चलिए किसी ग्राम पंचायत में आप आर्थिक जनगणना का काम कर रहे हैं, उस उसमें तीन गांव हैं, मान के चलता हूँ मैं ए, बी और सी।
तो जब हम एक गाँव में किसी इनोमेटर को अलॉटमेंट कर देते हैं उस एरिया को आर्थिक जनगणना करने के लिए, और वो जो एक गाँव में आर्थिक जनगणना का काम हमारे इनोमेटर कर रहे हैं वो सारा काम कर लेते हैं, उसके बाद वो डाटा हमारे सुपरवाइज़र आईडी में आती है, उसे हम क्या करते हैं, अप्रूव्ड कर देते हैं। इसके बाद अगर आपने उसे कंप्लीट नहीं शो किया तो वो समझिए वो पूरी डाटा स्टेट टीम के पास शायद नहीं पहुँच पाती है, जिसके कारण आधी अधूरी पेमेंट हमारे पास आई है। तो इसे हमें दोस्तों कंप्लीट करने की ज़रूरत है। इसे हम किस प्रकार करेंगे तो चलिए इसे हम देख लेते हैं। पूरी एरिया को कंप्लीट करने के लिए दोस्तों हमें इनोमेटर यूजर में क्लिक करने की आवश्यकता होगी। इसके बाद हम क्या करेंगे, यूजर लिस्ट डी असाइन एरिया में क्लिक करेंगे। अब दोस्तों हमारे जो भी इनोमेटर होंगे उनकी पूरी डिटेल इस साइड शो करती है। तो हम जिस भी इनोमेटर से आर्थिक जनगणना का काम करवा रहे हैं, जिस भी यूएफएस ब्लॉक में या जिस भी गांव में, उसे हमें बंद करने की आवश्यकता होगी। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें कंप्लीट के बटन पे दबाने की आवश्यकता होगी, तभी स्टेट टीम को लगेगा कि वो गांव की सर्वे का काम कंप्लीट हो चुका है और सुपरवाइज़र ने वो डाटा स्टेट टीम के पास भेज दी है। इसके लिए हमें व्यू पे क्लिक करने की ज़रूरत होगी। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यूएफएस ब्लॉक 11 और इनुमरेशन में आप देख पा रहे होंगे कंप्लीटेड। ये जो बटन होती है दोस्तों कंप्लीट एरिया इस इस स्थान पे होती है। जब आपको लगता है कि सर्वे का काम कंप्लीट हो चुका है तो हमें कंप्लीट के बटन पे इस स्थान पे क्लिक कर देना रहता है, तब ये कंप्लीट का बटन इस स्थान पे चला आता है। और जो भी यूएफएस ब्लॉक हो या जो भी गांव हो, तब जाके स्टेट के सीएससी टीम को लगता है कि उस ग्राम पंचायत के गांव में आर्थिक जनगणना का काम समाप्त हो चुका है। तो हमसे भी गलतियां हुई थी कि हमने कंप्लीट के बटन पे क्लिक नहीं किया था। बहुत सारे यूएफएस ब्लॉक ऐसे थे जिसे हमने कंप्लीट नहीं किया था। जब हमने कंप्लीट के बटन पे क्लिक कर दिया, इस स्थान पे वो बटन शो करती है। जिस भी एरिया में जिस भी इनोमेटर को आपने अलॉटमेंट किया है तो सारे इनुमरेशन का काम कंप्लीट होने के बाद सब में हमें कंप्लीट के बटन पे क्लिक करने की ज़रूरत होती है, तभी जाके ये डाटा पूरी स्टेट टीम के पास पहुंचती है। आशा करता हूं दोस्तों आपके समझ में आ चुकी होगी पूरी बात कि क्यों हमारी आर्थिक जनगणना की पूरी पेमेंट हमारे डीजी पे में नहीं आई है। जितना जल्दी हो सके दोस्तों आप ई सेंसस की डैशबोर्ड को ओपन करेंगे, आपका एरिया अर्बन हो या रूरल हो उसे आप कंप्लीट कर दें, तभी जाके आपकी पूरी पेमेंट आपके डीजी पे पे आ पाएगी। और इसके बाद भी आपके मन में कोई कन्फ्यूजन हो तो अपने CSC district manager sir से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.